नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं Suraj Chaudhary study I Q PCS पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है कि 9 बजे का जो हमारा स्लॉट है, यह स्लॉट डेडिकेटेड रहता है हमारी फेमस बुक्स के लिए। जैसे कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं इंडियन Polity, और वहां पर जो हम लोग बुक कवर कर रहे हैं उसे हम लोग आर कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जानते हैं, और ये बुक लिखी गई है Subhash Kashyap के द्वारा। तो हम लोग इस बुक को काफ़ी लंबे समय से कवर करते आ रहे हैं और यहाँ पर आठ चैप्टर हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। और कवर करने का तरीका क्या रहता है, हम इसको कंप्लीट करते हैं, पढ़ते हैं किस तरीके से, एमसीक्यू बेस्ड। तो आज की क्लास में हम इसको पूरे सेशन को आगे लेकर के चलेंगे और अपने नौवें चैप्टर की तरफ आएंगे, जिसके अंदर दिया गया है DPSP संविधान के नीति निदेशक तत्व। और हमारा तरीका क्या रहता है, हमारा तरीका रहता है एमसीक्यू बेस्ड, यानी कि हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं, ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करेंगे, अपने आते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन कहता है कि संविधान के बयालीसवें संशोधन के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत राज्य की नीति के निदेशक तत्वों में जोड़ा गया था। देखिए, जब हम नीति निदेशक तत्वों की बात करते हैं तो एक समझ छोटी सी बात हमको समझनी होगी, वो क्या है। देखिए, जब भी आप भारत के संविधान के अंदर कोई भी कंसेप्ट पढ़ते हैं, कोई भी सिद्धांत पढ़ते हैं, उसका कहीं ना कहीं जन्म पहले कहीं ना कहीं हुआ होता है। जैसे कि अगर मैं DPSP की बात करूं या उससे पहले हम लोग फंडामेंटल राइट पढ़ चुके हैं, तो फंडामेंटल राइट्स के संबंध में हम लोगों ने मैग्ना कार्टा के बारे में पढ़ा, उसके बाद बिल ऑफ राइट्स जिसका जन्म यूएसए के अंदर हुआ। ऐसे ही करके अगर हम DPSP की बात करें तो नीति निर्देशक तत्वों की जो चर्चा है, इसकी चर्चा भारत के संविधान में भाग चार में है, पार्ट फोर में ये चर्चा हमको मिलती है। और पार्ट फोर के अंदर आर्टिकल 36 से लेकर के 51 यानी कि 16 आर्टिकल ऐसे हैं जहां पर DPSP संविधान के नीति निर्देशक तत्वों की चर्चा बनी हुई है। अब जरा थोड़ा सा बैकग्राउंड में चलते हैं, यानी कि ऐतिहासिक बैकग्राउंड। भारत के अंदर एक एक्ट आया था जिसे हम कहते थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। भारत सरकार अधिनियम 1935 जो है पहले भारत के अंदर आया, और इसी के आधार पर अगर हम आज के संविधान को देखें तो आज के संविधान का जो ब्लूप्रिंट है वो हम सभी जानते हैं कि हम लोगों ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से ही लिया है। अब इस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अंदर एक पार्ट होता था जिसे हम लोग उस समय पर इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस के नाम से जानते थे। उस समय पर हम लोग इसे इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस के नाम से जाना करते थे, यानी कि निर्देश के सिद्धांत के तौर पर हम लोग इसको जाना करते थे। अब ये जो अधिनियम था हम सभी जानते हैं कि ब्रिटेन की पार्लियामेंट से बनकर के आया आता था, तो वहां की संसद के द्वारा भारत के अंदर जो गवर्नर जनरल या गवर्नर राज्यों के अंदर और भारत के अंदर पूरे भारत के लिए वॉइसराय, तो उसको निर्देश दिए गए थे कि अगर आप शासन चला रहे हैं, प्रशासन चला रहे हैं, तो किन किन बातों को आपको ध्यान में रखना है, वो सारी बातें यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस में लिखी गई थी। अब जैसे ही भारत आज़ाद हुआ तो आज़ादी के बाद जब हमारी संविधान सभा में बहस हुई तो वहां पर संविधान सभा के सलाहकार बी एन राव ने कहा कि देखिए भारत के अंदर जो हम लोगों को अधिकार देंगे उन अधिकारों को हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर देंगे। अब पहली कैटेगरी रहेगी जिसको हम कहेंगे जो कि कोर्ट के द्वारा इन्फोर्सेबल होंगे और दूसरे कोर्ट के द्वारा इन्फोर्सेबल नहीं होंगे। ये दो प्रकार के अधिकार हम देश के लोगों को देना चाहते हैं, ऐसा उन्होंने कहा। अब इस बात को संविधान सभा ने स्वीकार किया, ड्राफ्टिंग कमेटी ने स्वीकार किया और स्वीकार करते हुए उस पूरी बात को भारत के अंदर लागू किया। अब लागू कैसे किया? जहां पर कहा गया था कुछ अधिकार ऐसे होंगे जिनको भारत के अंदर कोर्ट के द्वारा लागू करवाया जा सकता है, तो उसको तो रखा गया भाग तीन के अंतर्गत, जिसको आप कहते हैं फंडामेंटल राइट्स। और हम सभी जानते हैं अगर किसी व्यक्ति को फंडामेंटल राइट नहीं मिलता है, खंडित होता है, तो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट जाकर के अपने कानून अधिकार को प्राप्त कर सकता है कानून के द्वारा। ये पार्ट थ्री हम लोग जान चुके हैं। तो पहले अधिकार तो यहाँ पर दिए गए। दूसरा जो उन्होंने कहा था कि कुछ अधिकार ऐसे होंगे जो कोर्ट के द्वारा इन्फोर्सेबल नहीं होंगे, उन्हें भाग चार के अंदर रखा गया और उसको हेडिंग दी गई DPSP. बेसिकली अगर हम इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को देखें तो ये बिल्कुल वही कॉपी आती है। कहने का मतलब क्या है, जो निर्देश वहां पर थे उसी प्रकार के निर्देश हम लोग आज के समय पर भारत के संविधान में देखते हैं। क्वेश्चन ये है कि ये निर्देश किसको दिए गए हैं, तो ये निर्देश संविधान के द्वारा राज्य को दिए गए हैं, सरकार और सरकारी मशीनरी को दिए गए हैं कि अगर आप भारत के अंदर शासन चला रहे हैं, प्रशासन चला रहे हैं, तो उस केस में आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी है, कुछ ऑब्जेक्टिव्स को आपको अचीव करना है। तो वो सारी बातें यहाँ पर दी गई हैं। जैसे कि देश के अंदर ग्राम पंचायत का गठन करना है, आर्टिकल 40 के अंदर लिखा गया है। ग्राम पंचायत का गठन करने का मतलब क्या होता है, पहले तो पंचायत बनानी है, फिर उनको मजबूत बनाना है। तो ये सारी बातें वहां से निकल करके आ जाती हैं। तो ये छोटा सा इंट्रोडक्शन मैंने आपको DPSP के बारे में दिया था। अब जरा थोड़ा सा आगे चलते हैं, यहाँ पर क्या कहा गया है, यहाँ पर कहा गया है संविधान के बयालीसवें संशोधन के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत राज्य की नीति के निर्देशक तत्वों में जोड़ा गया था। देखिए जब भारत का संविधान बना था तो संविधान बनते समय हम ध्यान रखना कि 36 से लेकर के इक्यावन यानी कि 16 ये आर्टिकल लगभग थे जिसमें DPSP की चर्चा की गई थी, नीति निर्देशक तत्वों की चर्चा की गई थी। अब हुआ क्या कि समय समय पर कुछ बदलाव हुए, जैसे कि कुछ बदलाव यहाँ पर, जैसे यहाँ पर बयालीसवें संशोधन की बात हो रही है, तो जब बयालीसवां संशोधन भारत के संविधान में किया गया था तो उस समय पर कुछ आर्टिकल जैसे कि आर्टिकल 39 ए, आर्टिकल 43 ए और आर्टिकल 48 ए को जोड़ा गया और जोड़ करके क्या कहा गया, यहाँ पर कुछ नए सिद्धांत, नए डायरेक्शंस जो हैं वो हमारी सरकार के लिए रखे गए। अब जैसे यहाँ पर अगर हम ऑप्शंस को देखें, सबसे पहले क्या कहता है, पुरुष और स्त्री दोनों के लिए समान कार्य का समान वेतन। क्या ये भारत के संविधान के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है? बिल्कुल शामिल है। आर्टिकल 39 डी में आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर मिल जाता है, लेकिन बयालीसवें संशोधन के द्वारा ये नहीं आता। अब वहां पर क्या आता है, यहाँ पर आता है उद्योगों के प्रबंध में कामगारों की सहभागिता, यानी कि अगर कोई वर्कर कहीं किसी फैक्ट्री के अंदर काम कर रहा है तो उस मैनेजमेंट में इन कामगारों की बात सुनी जाए, इन श्रमिकों की बात सुनी जाए। तो ऐसा प्रावधान बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। तो यहाँ पर बी जो है वो अपना सही आंसर बन जाता है। यानी कि ये जो पार्ट है यहाँ पर दो तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, एक हो सकते हैं फैक्चुअल, दूसरे हो सकते हैं कंसेप्चुअल। यानी कि जब आप मेंस लिखते हैं तो वहां पर कंसेप्चुअल बातें आती हैं, वो हम लोग पैरेलली जो हमारी मेन सीरीज चल रही है वहां पर कवर कर रहे हैं। यहाँ पर हम लोग फिलहाल फैक्चुअल और कंसेप्चुअल दोनों लेकर के चल रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें मेन सीरीज की तो वहां पर टोटली डेडिकेशन किसके लिए है, वो मेंस के लिए, कंसेप्चुअल क्लैरिटी, आंसर राइटिंग के लिए है। अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और विचार करके बताइए कि इनमें से कौन सा सही है। करेक्ट स्टेटमेंट हमको बतानी है, बहुत ध्यान से पढ़ना है। अगर आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी है तो ही आप इसका आंसर दे पाएंगे, अदरवाइज नहीं दे पाएंगे, याद रखिएगा। क्योंकि फैक्ट तो होता है, आपने पढ़ लिया, आपके सामने आया, आपने उसका आंसर दे दिया, लेकिन यहाँ पर कंसेप्ट की बात करें, जब तक क्लैरिटी आपके दिमाग में नहीं होगी तब तक आप आंसर नहीं कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर कहा गया है कि भारत के संविधान के संदर्भ में राज्य की नीति के निदेशक तत्व, यानी कि अगर हम DPSP की बात करें with reference to constitution of India, तो दो बातों में से कौन सी सही है। पहली बात क्या कही गई है, पहला पॉइंट यहां पर रखा गया है कि ये विधायिका के कृत्यों पर निर्बंधन करते हैं। These are restrictions on the functions of the legislature. पहला कहा गया कि क्या ये लेजिस्लेचर के कार्यों पर निर्बंधन करते हैं, उन पर रेस्ट्रिक्शंस इंपोज करते हैं। दूसरा कहा गया है कि ये कार्यपालिका के, यानी कि हमारी जो एग्जीक्यूटिव मशीनरी है उस एग्जीक्यूटिव के कार्यों पर निर्बंधन करते हैं। तो DPSP की बात करें तो कहीं पर भी निर्बंधन नहीं करते हैं, याद रखना। ये क्या है, ये डायरेक्शंस है कि आपको ये करना है। बात समझ में आती है, एक पॉजिटिव आप इसको कॉन्सेप्ट की तरह देख सकते हैं। तो ये यहाँ पर हमारे जो है दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर दोनों कंप्लीटली गलत हो जाती है। तो यहाँ पर आंसर बनेगा हमारा डी। इसके बाद चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, फैक्चुअल क्वेश्चन है। यहाँ पर क्वेश्चन कहता है कि भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य, वेलफेयर स्टेट, अगर वेलफेयर स्टेट के कंसेप्ट को देखें तो भारत के संविधान में इसे कहां पर दिया गया है। सबसे पहले संविधान की उद्देशिका प्रस्तावना में, दूसरा राज्य के नीति निदेशक तत्व यानी कि directive principles of state policy, तीसरा मूलाधिकार फंडामेंटल राइट्स, और चौथा कहा गया है सातवीं अनुसूची यानी कि सेवंथ शेड्यूल। कहां पर चर्चा है वेलफेयर स्टेट की? देखिए अगर हम बात करें तो स्टेट दो प्रकार के होते हैं। पहला स्टेट होता है जिसे हम लोग कहते हैं पुलिस स्टेट। इस पुलिस स्टेट का क्या काम है? इस पुलिस स्टेट का काम है राज्य के अंदर शासन व्यवस्था को चलाना, राज्य के अंदर प्रशासन को चलाना और ये तय करना कि कानून कायदे जो बने हैं वो फॉलो हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। लेकिन आज के टाइम पर सिर्फ और सिर्फ पुलिस स्टेट से काम नहीं चल सकता। आज के टाइम पर हमको चाहिए क्या? वेलफेयर स्टेट। वेलफेयर स्टेट जिसको आप कहते हैं कल्याणकारी राज्य की नीति। तो कल्याणकारी राज्य, जब कल्याणकारी राज्य की हम बात करते हैं तो कल्याणकारी राज्य याद रखना शासन का तो काम करेगा ही, शासन, प्रशासन, कानून व्यवस्था, इनकी चर्चा तो वो करेगा ही, इन पर तो जोर देगा ही। इसके साथ साथ इसका एक और काम रहता है जिसे आप कहते हैं वेलफेयर। वेलफेयर जिसको आप इंग्लिश में, हिंदी में कल्याण कहते हैं। कल्याण का यहां पर क्या मतलब है? देश के अंदर हर एक सेक्शन, चाहे वो प्रिविलेज सेक्शन है या अनप्रिविलेज सेक्शन है, या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि समाज के द्वारा हाशिए पर रख दिए जाते हैं, जिनको आप कहते हैं डिप्राइव कर दिए जाते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें, चाहे वो एससी वर्ग है, चाहे एसटी वर्ग है, चाहे वो महिलाओं की बात है, चाहे वो बालकों की बात है, ये जो वर्ग होता है जिसको हाशिए पर रखा जाता है, जिनके अधिकार उनको नहीं दिए जाते हैं। तो कहने का मतलब इनको प्रॉपर तरीके से अधिकार भी मिले, इसके साथ साथ जो मेन स्ट्रीम के अंदर लोग हैं उनको भी प्रॉपर अपॉर्चुनिटी मिलती रहे, वो भी ग्रोथ करते रहें। तो कहने का मतलब हर प्रकार से कल्याण करना। अगर एज ए लेमन कहूँ तो मैं कहूँगा कि क्या बेसिक सुविधाएं लोगों को मिल रही हैं या नहीं मिल रही हैं, इस बात की चिंता भी राज्य किया करता है। सिर्फ बॉर्डर पर सुरक्षा नहीं, आंतरिक सुरक्षा नहीं, इसके साथ साथ इकोनॉमिक सिक्योरिटी भी लोगों के पास होनी चाहिए, सोशल सिक्योरिटी, पॉलिटिकल सिक्योरिटी, ये सभी सिक्योरिटी जो है वेलफेयर स्टेट के द्वारा दी जाती है। तो आज के टाइम पर जो मॉडर्न स्टेट का कंसेप्ट आप देखते हैं, वहां पर हम पढ़ते हैं वेलफेयर स्टेट। और ये वेलफेयर स्टेट के द्वारा ही आप देख सकते हैं कि जो फंडामेंटल राइट्स के बाद जो सेकंड पार्ट DPSP दिया गया, DPSP के अंदर जो निर्देश है वो क्या है, वो बेसिकली यही तो है कि राज्य क्या करेगा, एक कल्याणकारी राज्य काम करेगा। जैसे कि पुरुष और महिला को समान कार्य के लिए समान वेतन मिले। यहाँ पर राज्य क्या इंश्योर करना चाहता है, राज्य के द्वारा यहाँ पर इंश्योर करवाया गया कि देश के अंदर क्या होना चाहिए, सभी को समान न्याय मिलना चाहिए। तो ये क्या है, कल्याणकारी राज्य, वेलफेयर स्टेट का ही काम है। तो ये बात कहाँ पर आप आती है, ये बात आती है हमारे क्या DPSP के अंतर्गत, यानी कि हमारा पार्ट फोर के अंतर्गत आती है। अब आपके लिए छोटा सा एक फैक्चुअल क्वेश्चन है कि अगर वेलफेयर स्टेट नाम का कंसेप्ट है, ये पॉइंट है, तो आप मुझे कमेंट में लिख करके बताएंगे कि ये कौन से आर्टिकल में भैया, कौन से आर्टिकल में है, ये आप मुझे यहां पर लिख करके बताएंगे। इसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का उल्लेख जो है वो कहां पर है। Promotion of international peace and security mentioned in the constitution of India, कहां पर इसे मेंशन किया गया है? संविधान की प्रस्तावना में, DPSP, फंडामेंटल ड्यूटीज या फिर नाइन्थ शेड्यूल के अंतर्गत। देखिए प्रियम्बल तो हम बहुत डिटेल के अंदर पढ़ चुके हैं, हालांकि हाँ ये बात कह सकते हैं कि सर DPSP आपने अभी तक वाईटी पर नहीं पढ़ाया है, तो DPSP का भी नंबर आएगा, मेन सीरीज चल रही है, यहाँ पर भी हम लोग चर्चा कर ही रहे हैं। तो देखिए जब हम अंतर्राष्ट्रीय पीस की बात करते हैं तो हमारी जो सरकार है, सरकारी मशीनरी, उससे कहा गया कि आपको ऐसा कार्य करना है जिससे कि अंतर्राष्ट्रीय शांति बनी रहे, पंचशील की नीति को आप लगातार फॉलो करते रहें। अब ये सारी बातों को हम अगर हम देखें तो ये सारी बातें आपको भारत के संविधान के आर्टिकल 51 के अंतर्गत मिल जाती हैं, अनुच्छेद इक्यावन में मिल जाती हैं। तो ये कहां पर है? ये DPSP के अंदर ही है, पार्ट फोर के अंदर ही है। तो आंसर इज बी. अब आपके लिए जरूरी सूचना, जो बच्चे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं किसी कारणवश, जैसे कि पैसों की कमी के कारण या फिर गाइडेंस की कमी के कारण अपने सपनों को साकार नहीं कर पाते हैं, तो उन बच्चों के सपनों को साकार करने के लिए Study iq लेकर के आया है एक शानदार बैच, जिसे आप कहते हैं मॉर्निंग बैच। सुबह आठ बजे का इसका टाइम रहेगा। ग्यारह जुलाई दो हज़ार बाईस से बैच स्टार्ट हो रहा है। वैसे तो मॉर्निंग एक और बैच आया था हमारे पास, बैच वन था जिसमें सीटें फुल हो गई थी। अब रेस्पॉन्स ज़्यादा है, डिमांड ज़्यादा है, तो बैच टू भी लॉन्च किया गया है। इसकी फी अगर आप इस पर ये कोड लगाते हैं सूरज लाइव कोड, तो आपको ये जो बैच है अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे मिल जाएगा। तो अभी आप जा करके इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए इसके बाद चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है कि देखिए इनको आपको सुमेलित करना है। ऐसे क्वेश्चन आप देखेंगे यूपीएससी हो, पीसीएस हो या किसी भी राज्य का पीसीएस हो या फिर यूपीएससी हो, वहां पर एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कुछ आर्टिकल्स दिए गए हैं, उनके सामने उनका सब्जेक्ट मैटर दिया गया है। आपको इनको मैच करना है कि कौन सा आर्टिकल के अंतर्गत कौन सा नीति निर्देशक सिद्धांत दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर आर्टिकल 40, आर्टिकल 42, आर्टिकल 45, आर्टिकल 48, इन सभी को दिया गया है। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो है वो सही बन जाता है। जैसे कि अगर मैं आर्टिकल 40 की बात करूं तो आर्टिकल 40 मैंने अभी आपको बताया थोड़ी देर पहले। आर्टिकल 40 के अंदर ग्राम पंचायतों के संगठन की बात की है, उनके गठन की बात की गई है और साथ में उसके संबंधित उपबंध है। जैसे कि देश के अंदर आपको ग्राम पंचायत बनानी है, समय समय पर उनको शक्तियां भी देनी है। सिर्फ बनाने से काम नहीं चलेगा, उनको शक्तियां भी दी, दी जानी चाहिए अपने क्षेत्र में काम करने के लिए। हालांकि बाद में इसको इंप्लीमेंट भी किया गया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा देश के अंदर हमने पंचायतों का संवैधानिकरण किया और ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत वो शक्तियां बताई कि जो हम पंचायतों को दे सकते हैं। तो ये आप देखेंगे यहाँ पर इसका करेक्ट मैच क्या है, करेक्ट मैच बनता है हमारा फोर, यानी कि आर्टिकल फोर्टी के सामने हमारा फोर आ गया। अब दो ऑप्शन अपने पास बनते हैं, या तो बी बन सकता है या डी बन सकता है। देखिए जरूरी नहीं कि कई बार आपको ऐसा होता है ना कि आपको नहीं आती सारी चीज़ें, तो उस केस में आप एलिमिनेशन मेथड लगा सकते हैं। तो पहला आपने लगा दिया, अब ये बात तो इंश्योर होगी कि बी कतई नहीं हो सकता, सी कतई नहीं, ए कतई नहीं हो सकता, सी भी कतई नहीं हो सकता। अब बी और डी इसमें आपको देखना है कि इनमें से आपका कौन सा आंसर रहेगा। अब जरा चलते हैं दूसरे की तरफ। आर्टिकल 42 अनुच्छेद बयालीस, अनुच्छेद बयालीस के अंतर्गत क्या दिया गया है, यहाँ पर मैटरनिटी रिलीफ की बात की गई है, यानी कि प्रसूति संबंधी जो सहायता है उसके संदर्भ में उपबंध किया गया है। तो ये आ गया हमारा कहाँ पर, वन की तरफ। अब अगर ये वन की तरफ आ गया तो ये जो हमारा बी है ये बी ऑटोमेटिक एलिमिनेट हो जाता है, तो आंसर हमारा क्या बनता है, डी बन जाता है। इसी में अगर हम आगे चलें आर्टिकल 45, आर्टिकल 45 क्या कहता है, आर्टिकल 45 आज के समय पर कहता है कि जो बालक छह से कम उम्र के बच्चे हैं उन सभी को राज्य जो है शिक्षा प्रदान करे, उनकी देखभाल करे। तो ये क्या होता है, ये इससे मैच होता है। फिर उसके बाद आर्टिकल 48 आता है, यहाँ पर organisation of agriculture and animal husbandry, यानी कि आज के समय पर राज्य को कहा गया है कि आप कृषि और साथ में पशुपालन इनको मजबूत बनाइए, इनके लिए उपबंध आप कीजिए।
तो कहने का मतलब यहां पर आंसर बनता है हमारा ऑप्शन डी। इसके बाद चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। यहां पर आपके सामने दो स्टेटमेंट है, आपको पढ़ना है और पढ़ करके बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है। सबसे पहले कहा गया कि वर्तमान में पूरे भारत के अंदर समान नागरिक संहिता लागू नहीं है। देखिए जरा इस बात को देखिए, यहां पर चर्चा आ रही है समान नागरिक संहिता की, यूनिफॉर्म सिविल कोड की। यहां पर ध्यान से शब्द को पढ़ेंगे, सिविल कोड यानी कि नागरिक। देखिए कुछ कानून होते हैं जिनको आप कहते हैं नागरिक कानून। अब नागरिक कानून के अंतर्गत कौन सा आएगा? नागरिक कानून के अंतर्गत आता है जैसे कि किसी का विवाह। आपने देखा होगा जब हिंदुओं के अंदर शादी होती है तो उसका तरीका अलग होता है, उसका रजिस्ट्रेशन का तरीका भी अलग होता है। किस प्रकार से मान्यता दी जाएगी शादी में, जैसे सात फेरे होने चाहिए, है ना, मंगलसूत्र हो गया, सिंदूर हो गया, ये सारी बातें होती है। उसी प्रकार से इस्लाम के अंदर शादी देखेंगे तो उसको अलग तरीके से देखा जाता है, अलग तरीके से मान्यता मिलती है। क्रिश्चियनिटी के अंदर अलग प्रकार से मान्यता मिलती है, सिखिज्म के अंदर अलग प्रकार से। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर जो है शादी जो है ना, ये क्या है, एक सिविल मैटर है। शादी के बाद में तलाक, तलाक के बाद क्या होने वाला है, किस प्रकार से एलिमोनी मिलेगा, किसी प्रकार से दूसरे व्यक्ति को न्याय मिलेगा, वो तलाक के अंतर्गत आ गया। उसी प्रकार से उत्तराधिकार, उत्तराधिकार को मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए दादा ने प्रॉपर्टी जो है बच्चे के नाम कर दी तो उसको आप कहते हैं उत्तराधिकार में। इसको लेकर के भी क्या है, अलग भारत के अंदर कानून है, जैसे कि इसको आप कहते हैं Hindu civil code, Muslim individual law, ये सारी बातें जो भारत के अंदर आज के टाइम पर चलती हैं। तो कहने का मतलब क्या है, शादी, तलाक, उत्तराधिकार इत्यादि के लिए एक जैसा कानून हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, उसी को कहा जाता है यूनिफॉर्म सिविल कोड। अब इसके लिए जो चर्चा है वो भारत के संविधान के आर्टिकल 45 में दी गई है कि आर्टिकल 45 में क्या कहा गया है, राज्य से कहा गया है कि जब समय आए तो आपको पूरे भारत के अंदर समान नागरिक संहिता लगानी है। अब ये बातें क्यों जरूरी हो जाती है, 1947 में भारत का विभाजन धर्म के आधार पर हो गया, तो हमको डर ये था कहीं ऐसा ना हो कि फिर दोबारा से समस्याएं खड़ी हो जाएं, तो उस समय पर तो हम इसको लागू कर नहीं पाए। राज्य से कहा गया कि जब समय आए तो आप यूनिफॉर्म सिविल कोड भारत के अंदर लगवा दीजिएगा। तो क्वेश्चन उसी से जुड़ा हुआ है, क्या कहता है, आज के समय पर पूरे भारत के अंदर समान नागरिक संहिता लागू नहीं है। क्या आज के समय पर पूरे भारत के अंदर नागरिक ये यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू है? और नहीं है तो कहां पर नहीं है और कहां पर है? तो यहां पर आप ध्यान रखिएगा, भारत के अंदर एक ही राज्य है जहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोड लगता है, जिसे आप कहते हैं गोवा। अब ये क्यों है, ऐसा क्या है इसका? देखिए जब गोवा की बात करते हैं तो गोवा को एक पोर्तुगीज टेरिटरी हुआ करता था। बाकी पूरे भारत की बात करते हैं तो पूरे भारत के अंदर आपको ब्रिटिश इंडिया दिखाई देता है, यानी कि आप हम आज के टाइम में भारत जो था वो ब्रिटेन के अधीन होकर काम करता था। एक हमारा पुडुचेरी का क्षेत्र है जो फ्रेंच फ्रांस रूल के अंदर काम करता था, तो बच गया क्या, गोवा। अब गोवा को जब हम लोगों ने एक्वायर किया तो वहां पर पहले से ही पोर्तुगीज सिविल कोड लगा हुआ था। तो जैसे एक्वायर किया तो हमने वायदा किया था कि भाई हम इसके अंदर कोई बदलाव नहीं करेंगे, तो वही ये चल रहा है। कहने का मतलब आज़ादी की बात नहीं, पहले से ही चल रहा है, तो उसी को हम लोगों ने उसी को रखा है। तो सिर्फ एक ही राज्य जहां पर क्या चलता है यूनिफॉर्म सिविल कोड, उसे आप गोवा के नाम से जानते हैं। तो क्या कहता है, पूरे भारत के अंदर समान नागरिक संहिता लागू नहीं है, बिल्कुल सही है, पूरे भारत के अंदर क्या सिर्फ एक ही जगह लागू है यार ये तो। दूसरा कहता है कि भारतीय संविधान में राज्य को यह निर्देश दिया गया है कि वह नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता लागू करने का प्रयास करे। क्या ऐसा कहा गया है? यही तो मैंने बताया था आर्टिकल 44 का सब्जेक्ट मैटर क्या है, सब्जेक्ट मैटर ही यही है। तो वन एंड टू दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है। तो इस प्रकार से हमारा जो आंसर बनेगा वो बन जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद चलेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर दोबारा से दो स्टेटमेंट आपके पास है और आपसे पूछा गया बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है। जैसे सबसे पहले कहता है पर्यावरण के संरक्षण व संवर्धन से संवर्धन से संबंधित उपबंध राज्य के नीति निर्देशक तत्व में शामिल नहीं है। The provisions related to the protection and promotion of the environment are not included in the directive principles of state policy. क्या ये सही है? और अगर सही है तो आर्टिकल 48 ए के अंदर क्या दिया गया है? आर्टिकल 48 ए जिसे मैंने आपको बताया था कि बयालीसवें संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था, तो इसके अंदर क्या बात की गई? इसके अंदर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन की तो बात की गई है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन की ही तो बात की गई है, तो ये तो जो है गलत हो जाएगा, ये शामिल नहीं है, बिल्कुल शामिल है, तो ये स्टेटमेंट हो गई गलत। दूसरा कहता है कि पर्यावरण संरक्षण व संवर्धन भारतीय संविधान के मूल कर्तव्यों की सूची में भी शामिल नहीं है। क्या ये बात सही है? देखिए अगर हम मूल कर्तव्यों की बात करें तो मौलिक कर्तव्य हमको आर्टिकल 51 ए पार्ट 4 ए के अंदर मिलते हैं। अब यहीं पर अगर हम अपनी छठी ड्यूटी पढ़ें तो छठा हम लोग कर्तव्य पढ़ेंगे, उसके अंतर्गत क्या दिया गया है? उसके अंतर्गत दिया गया है कि भाई हमको क्या करना है, पर्यावरण को सुरक्षित बनाना है। तो कहने का मतलब ये भी स्टेटमेंट गलत हो गई, वन एंड टू दोनों के दोनों स्टेटमेंट क्या है, ये गलत स्टेटमेंट है। तो यहां पर आंसर क्या बनेगा, यहां पर आंसर बन जाएगा ना तो एक है सही है और ना ही दूसरी सही है। D is the correct answer. इसके बाद हम लोग चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि राज्य की नीति के निदेशक तत्व के संदर्भ में कौन सा सत्य नहीं है, गलत स्टेटमेंट इनमें से कौन सी है। मैंने पहले ही कहा था कि जब भी क्वेश्चन आप पढ़ेंगे ध्यान से पढ़ेंगे, चाहे वो मेंस के लिए पढ़ रहे हैं चाहे वो पीटी के लिए पढ़ रहे हैं। कई बार होता है बच्चे को आता है क्वेश्चन का आंसर लेकिन वो पढ़ गलत लेता है, तो इसलिए गलत आंसर भी कर देता है। अब इस क्वेश्चन में कहा गया कि स्टेटमेंट सही नहीं है, याद रखना नहीं पर आपको जोड़ देना है, तो वो अपने को पढ़ना है। सबसे पहले कहता है कि यह न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, it is not enforceable by the court. क्या ये सही स्टेटमेंट है, गलत स्टेटमेंट है? भाई पार्ट थ्री के अंतर्गत वो अधिकार दिए गए जिनको कोर्ट के द्वारा लागू करवाया जा सकता है। पार्ट फोर बनाया ही क्यों गया था, पार्ट थ्री से अलग क्यों रखा गया? क्योंकि वहां पर कुछ ऐसे अधिकारों की बात करें, ऐसे डायरेक्शंस दिए गए जिनको कोर्ट के द्वारा अवेल नहीं किया जा सकता। ये डिपेंड करता है राज्य की इच्छा पर, राज्य के संसाधनों पर। राज्य के पास संसाधन है तो वो आपके कल्याण के लिए बहुत सारी योजनाएं लेकर के आ सकता है, और नहीं है तो नहीं कर सकता। आप उसे कोर्ट के अंदर केस डालकर नहीं कह सकते कि हमको सारी चीज़ें चाहिए चाहिए, ठीक है, ऐसा कोई फंडामेंटल राइट आपके पास नहीं है। तो कहने का मतलब ये वाली स्टेटमेंट तो सही हो गई, हमको पता नहीं क्या है, हमको कहना है गलत स्टेटमेंट बतानी है। दूसरा कहता है इसका स्पष्ट उल्लेख संविधान में किया गया है। नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख भारत के संविधान में है, बिल्कुल है, पार्ट फोर ए है, आर्टिकल थर्टी सिक्स से लेकर फिफ्टी वन है, ये भी सही हो जाती है। तीसरा कहता है कि सर्वोच्च न्यायालय ने इसे मूल अधिकार के पूरक के रूप में बताया है। क्या कहता है कि ये क्या है, ये सप्लीमेंट्री है, सप्लीमेंट करते हैं किसको, फंडामेंटल राइट को, यानी कि उसके साथ मिलकर के काम करते हैं। तो ये बात भी सही है, इसमें कोई गलत नहीं है। उसके बाद क्या गया है, इसके द्वारा नागरिकों को कुछ नैतिक दायित्व सौंपा गया है। क्या कहता है, नागरिकों को नैतिक दायित्व सौंपा गया है। यहीं पर गलत हो गया भाई। पार्ट फोर जो है वो किसके लिए है, पार्ट फोर राज्य के लिए है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व में नागरिकों का वहां से संबंध नहीं है। राज्य को करना है काम देश के नागरिकों के लिए, देश के लोगों के लिए, नागरिकों को नहीं करना। वो आता है कहां पर, फंडामेंटल ड्यूटी में। तो ये वाली स्टेटमेंट गलत हो गई, तो डी जो है हमारा करेक्ट आंसर बन गया। करेक्ट आंसर क्या है, करेक्ट आंसर इज डी. ये स्टेटमेंट सही नहीं है। इसके बाद चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहां पर फिर से हमारे पास दो स्टेटमेंट है, आपको विचार करना है, बताना है कि कौन सा इसमें से सत्य है। जैसे कहा गया है, सबसे पहला, राज्य के नीति निदेशक तत्व न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय ना होते हुए भी देश के शासन के लिए मूलभूत आधार प्रदान करते हैं। क्या कहता है, DPSP though not enforceable by the court provide the basic basis for the governance of the country. हालांकि ये देश के अंदर कानून के द्वारा, कोर्ट के द्वारा इन्फोर्सेबल नहीं है, बट इसके द्वारा बावजूद भी भारत के अंदर शासन को एक बेस मिलता है कि शासन को क्या करना है। जैसे कि अगर हम शासन की बात करें, सरकारों की बात करें, तो उनको पता है कि हमको कल्याणकारी कार्य करना है, वेलफेयर स्टेट की तरह परफॉर्म करना है। चाहे लिखा कहीं नहीं है, कहीं ये नहीं कहा गया कि ये इन्फोर्सेबल है ही है, बट फिर भी आपको करना ही करना है। तो ये बात बिल्कुल सही है, यहाँ से बेस मिलता है। और इसी बेस के द्वारा भारत के अंदर विभिन्न प्रकार के अधिनियम लाए गए हैं। जैसे कि मजदूरों की बात करें तो मिनिमम वेजेस एक्ट वहां पर आता है, महिलाओं की बात करें तो मैटरनिटी रिलीफ एक्ट वहां पर आता है। उसी प्रकार से जब हम हम बात करते हैं पर्यावरण की तो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आता है। उसी के साथ साथ विभिन्न प्रकार के पॉल्यूशन, जैसे कि नॉइस पॉल्यूशन हो या फिर जो है वाटर पॉल्यूशन हो या फिर कोई और पॉल्यूशन हो, उसको खत्म करने के लिए, उस पर रोक लगाने के लिए भारत के अंदर अधिनियम भी बनाए गए हैं। तो कहाँ से उसको प्रेरणा मिलती है? राज्य को प्रेरणा इन नीति निर्देशक तत्वों से ही मिलती है। और इतना ही नहीं, यहाँ पर मैं एक स्टेप थोड़ा आगे जाऊंगा। आज के टाइम पर जो हमारा फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 21 ए, इसकी प्रेरणा भी कहाँ से मिलती थी? इसकी प्रेरणा भी आर्टिकल 45 से ही मिलती थी। उसी को प्रेरणा मान करके तो छियासीवां संविधान संशोधन किया गया था और कहा गया था कि छह से चौदह वर्ष के बच्चे को क्या करेगी सरकार, पूर्ण न्याय देगी। कैसे न्याय देगी? उसको पूर्ण शिक्षा प्रदान करेगी, यानी कि बेसिक एजुकेशन की बात होती है छह से चौदह बच्चे वर्ष के बच्चों के लिए। तो ये बात बिल्कुल सही हो जाती है। दूसरा कहता है कि संविधान के अनुच्छेद 36 में नीति निर्देशक तत्वों के संदर्भ में राज्य की परिभाषा दी गई है। देखिए राज्य शब्द क्या है, ऐसी एक परिभाषा आपने कहीं फंडामेंटल राइट में पढ़ी थी, मैंने आपको बताया था आर्टिकल 12 के अंतर्गत बार बार राज्य शब्द का उपयोग होता है। ये राज्य है क्या? जब हम पार्ट थ्री की बात करते हैं तो पार्ट थ्री के संदर्भ में जो राज्य की परिभाषा है वो हमारे आर्टिकल 12 के अंदर दी गई है। ऐसे ही अगर हम DPSP की बात करें तो DPSP के अंदर बार बार राज्य के नीति निर्देशक तत्व आ रहा है, राज्य को ये करना है, राज्य को ये नहीं करना है, राज्य के लिए प्रेरणा रहेगा। कौन सा राज्य, क्या हरियाणा पंजाब की बात हो रही है? नहीं, यहाँ पर सरकार या सरकारी मशीनरी की बात हो रही है। इसको पहले मैं फंडामेंटल राइट वाले चैप्टर में एक्सप्लेन कर चुका हूं। तो वो अगर हम बात कर रहे हैं तो DPSP के संदर्भ में आर्टिकल 36 के अंदर ही बताया गया कि राज्य का क्या मतलब हो जाता है। ठीक है, तो कहने का मतलब यहां पर ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो अपना आंसर बन गया क्या, सी। करेक्ट आंसर क्या बन गया अपना, सी। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर तो आप मुझे दे ही पाओगे। क्या कहता है, आर्टिकल 45 के संदर्भ में है। क्या कहते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 45 के तहत किस आयु वर्ग के बच्चों की देखभाल और शिक्षा का कर्तव्य राज्य पर डाला गया है? 6 से 14 वर्ष, 6 वर्ष से कम, 5 से 12 वर्ष, 5 से 14 वर्ष। देखिए, जब भारत का संविधान बना तो एक बात तो हमारे देश के फाउंडिंग फादर्स को पता थी कि हमारे बच्चों को, जो छोटे बच्चे, कौन से वाले, 6 से 14 वर्ष वाले बच्चे हैं, उनको हम क्या करेंगे, बेसिक शिक्षा देंगे ही देंगे। लेकिन उसको अधिकार के तौर पर नहीं दे सकते थे। नया नया राज्य बना था, नया नया देश बना था, हमारे पास फंड्स नहीं थे, प्रॉपर उसकी फंक्शनिंग भी नहीं थी, तो हम उसको अधिकार के तौर पर नहीं दे पाए। तो ये कहा गया आर्टिकल 45 में कि जब भी समय आएगा राज्य इस काम को करे। और इसके संदर्भ में जो डेवलपमेंट हुए, जैसे कि उन्नी कृष्णन केस हो या फिर मोहित जो उत्तर हमारा कर्नाटका वाला केस हो, ये सारी चर्चा मैं पहले कर चुका हूँ। तो धीरे धीरे एक जो माहौल बना और उस माहौल के अंतर्गत हमको हमारी देश की संसद को बदलाव करने पड़े। जैसे कि उस संदर्भ में एक बदलाव हुआ था जिसे आप कहते हैं छियासीवां संविधान संशोधन 2002। इसकी चर्चा मैं पहले कर चुका हूँ। छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा क्या किया गया, आर्टिकल 21 ए के तहत जो है 6 से 14 वर्ष के बच्चे को शिक्षा का अधिकार दिया गया, राइट टू एजुकेशन दिया गया। ये तो इसके संदर्भ में। लेकिन इसके पैरेलल एक डेवलपमेंट आर्टिकल 45 के अंतर्गत भी हुआ, क्योंकि ये जो आर्टिकल 45 का मैटर था उसको तो आपने आर्टिकल 21 ए के अंतर्गत प्लेस करके फंडामेंटल राइट बना दिया, तो आर्टिकल 45 तो खाली हो गया। तो आर्टिकल 45 में क्या कहा गया, यहां पर राज्य से कहा गया कि जो बालक 6 वर्ष से कम उम्र का है आप उसकी देखभाल करोगे। देखभाल कैसे करोगे, भाई शिक्षा प्रदान करो उसको, ठीक है। तो ये अपने को ध्यान रखना है। तो यहां पर सही आंसर क्या बन जाता है, यहां पर सही बन जाता है 6 वर्ष से कम, ठीक है। तो ये क्या हो गया अपना आंसर ऑप्शन बी। इसके बाद चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना और ध्यान से पढ़कर बताना इनमें से कौन सा सही है, सत्य कथन आपको बताना है। सबसे पहली स्टेटमेंट है कि मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघ 1981 के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने घोषित किया कि मूल अधिकारों और नीति निर्देशक तत्वों के मध्य संतुलन संविधान के मूल ढांचे का हिस्सा है। देखिए, एक डिबेट बहुत लंबी चली कि अगर हमें DPSP के अंतर्गत दिए गए किसी लक्ष्य को पूरा करने के लिए कोई कानून बनाना पड़े और वो कानून अगर किसी भी प्रकार से हमारे फंडामेंटल राइट को वायलेट कर दे तो क्या उस कानून को हम वैलिड मानेंगे? तो इसको लेकर के जब विवाद चला तो फाइनल इसको मिनर्वा मिल्स में केस में कहा गया कि हमको क्या करना है, दोनों के बीच में बैलेंस बना करके चलना है। तो ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा है कि वर्तमान में अनुच्छेद इकतीस सी के आधार पर बनाई गई विधियों को न्यायिक पुनर्विलोकन से संरक्षण प्राप्त नहीं है। क्या ये सही है? न्यायिक पुनर्विलोकन से यानी कि जुडिशियल रिव्यू से संरक्षण प्राप्त नहीं है, बिल्कुल सही है। जुडिशियल रिव्यू से किसी को संरक्षण प्राप्त नहीं है, तो ये स्टेटमेंट भी जो है हमारी सही हो जाती है। कहने का मतलब अपने पास जो आंसर रहेगा सी, दोनों स्टेटमेंट सही है, one and two both are correct. इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर भी दोबारा से आपके पास दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है इनमें से कौन सी सही है। सबसे पहला कहता है कि भारतीय संविधान के किसी भी भाग में समान कार्य के लिए समान वेतन से संबंधित निर्देश या प्रावधान नहीं है। क्या कहता है कि equal pay for equal work, ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। क्या ये सही बात है? है भाई, हम लोग पहले पढ़ चुके हैं इसको लेकर के प्रावधान तो है भारत के संविधान में आर्टिकल 43 डी। आर्टिकल 43 डी क्या है? आर्टिकल 43 डी तो कहता है समान कार्य के लिए समान वेतन महिला पुरुषों को, तो ये तो प्रावधान है। तो कहने का मतलब क्या है, गलत स्टेटमेंट हो गई। दूसरा कहता है कि समान कार्य के लिए समान वेतन संबंधी प्रावधान भाग तीन के मूल अधिकार में स्पष्ट रूप से वर्णित है। कहां पर वर्णित है, कहां पर लिखा हुआ है? छह मौलिक अधिकार हम लोगों ने पढ़ लिए है ना, उनमें कहां पर था? ऐसी कोई चर्चा आई थी? ऐसी कोई चर्चा नहीं आई है, तो ये भी गलत हो गया। तो दोनों के दोनों वो गलत स्टेटमेंट है। कहने का मतलब क्या है, अपने पास यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो बनता है क्या, D is the correct answer. इसके बाद चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि भारत की गुट निरपेक्षता की नीति पर चलने व अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में पंचशील सिद्धांत को आधार बनाने जैसी अभिव्यक्तियां संविधान के किस अनुच्छेद के प्रति राज्य की प्रतिबद्धता को दर्शाती हैं। Expressions like following India's policy of non alignment and making the basis of Panchsheel principle in the international relation show the commitment of the state towards which article of the constitution. ये मैं पहले आपको बता चुका हूं, अभी मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले। तो कहां पर ऐसी कमिटमेंट आती है? ऐसी कमिटमेंट सीधी सी बात है कहां पर है? आर्टिकल 51 अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत आती है। तो ये सी इसका सही आंसर बन जाता है। इसके बाद अगर हम आगे चलें तो आज के सेशन का हमारा आखिरी क्वेश्चन होगा, जिसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा राज्य है जहां पर समान नागरिक संहिता लागू है? केरल, गोवा, आंध्र प्रदेश या फिर जम्मू एंड कश्मीर। तो ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, देश के अंदर गोवा एक ऐसा राज्य है जहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होता है, बाकी राज्यों में नहीं होता है। ठीक है, चलिए इसके बाद अगर हम आगे चलें तो आपके लिए फिर से बेसिक इन्फॉर्मेशन, जो बच्चे यूपीएससी आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, अफोर्डेबल एजुकेशन के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए Study iq के द्वारा UPSC IAS morning batch launch किया गया है 11 जुलाई से सुबह 8 बजे, जिसको आप अवेल कर सकते हैं सूरज लाइव कोड लगा करके सिर्फ और सिर्फ अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे।
रुपए के अंतर्गत। तो चलिए इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप लोगों से विदा लेता हूं, लेकिन उससे पहले अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई कमेंट है, तो आप मुझे भेज सकते हैं मेरे ईमेल एड्रेस पर, या फिर आप मुझसे जुड़ सकते हैं मेरे सोशल मीडिया पर। तो चलिए इन्हीं शब्दों के साथ मैं आप लोगों से विदा लेता हूं, फिर मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye, धन्यवाद।